So the question we have is a fez, the cap used by Turks is shaped like the frustum of a cone. See figure, यानी कि एक फिगर दिया हुआ है, इसमें जो कैप बनी हुई है ये एक फ्रस्टम ऑफ अ कोन के शेप में है। तो आगे ये कहा गया है if its radius on the open side, यानी कि जहाँ से ये ओपन है दैट इज दिस साइड, यहाँ पर जो इसका रेडियस है वो गिवन है कि रेडियस है यहाँ पर 10 centimetre. Next radius of its upper base, यानी कि ये वाला रेडियस जो है ये 4 सेंटीमीटर है, एंड इट्स स्लैंट हाइट, यानी कि ये वाली जो हाइट है जिसे हम स्लैंट हाइट कहते हैं वो इक्वल है यहाँ पर 15 सेंटीमीटर के। Find the material, the area of material used for making it, यानी कि अब हमें मटेरियल बताने की कितना यहाँ पर यूज़ हुआ होगा। तो अगर हम यहाँ पर देखें कि सरफेस एरिया कितना होगा जो मटेरियल यूज़ हो उसका, तो सरफेस एरिया ऑफ मटेरियल जो होगा यहाँ पर वो इक्वल आएगा that is curved surface area of frustum of a cone, that is frustum simply हम लिख लेंगे, प्लस अब कर्व्ड सरफेस एरिया का मतलब ऊपर से भी ओपन नीचे से भी ओपन, बट ये नीचे से ओपन है कैप लेकिन ऊपर से कवर्ड अप है, तो ऊपर का जो एरिया होगा सर्कल का वो एरिया हमें यहाँ पर ऐड करना होगा, दैट इज पाई ऊपर वाला एरिया, ऊपर वाला रेडियस जो है वो यहाँ पर है 4, तो पाई 4 का स्क्वायर। वैसे हम आर वन और आर टू लिख सकते थे पर हमने यहाँ डायरेक्ट लिख लिया। नेक्स्ट कर्व्ड सरफेस एरिया एक फ्रस्टम का क्या होता है, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखें तो इसे हम मान लेते हैं कि ये हमारा आर वन है और ये हमारा आर टू है। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग देखें इसे तो इसे लिख लेंगे हम कर्व्ड सरफेस एरिया जो होता है एक फ्रस्टम का, that is pi bracket R one plus R two multiplied by L plus, plus यहाँ पर पाई आर स्क्वायर भी है, लेकिन वो कौन सा, that is pi R two का स्क्वायर। फिलहाल हमने आर टू दोबारा लिख लिया। अब सारी वैल्यूज़ पुट कर देंगे। अब हमें यहाँ पर सारी वैल्यूज़ पता भी हैं, R one R two L सब कुछ पता है यहाँ पे। तो सारी वैल्यूज़ जब हम यहाँ पर पुट करेंगे तो ये आ जाएगा पाई, पाई को हम फिलहाल कॉमन ले लेते हैं, तो पाई यहाँ पर होगा R one plus R two, R one plus R two यहाँ पर हो जाएगा 14 मल्टीप्लाइड बाय एल, एल यहाँ पर है 15 प्लस पाई हमने कॉमन ले लिया, आर टू का स्क्वायर, आर टू का स्क्वायर यहाँ पर हो जाएगा 16, दैट इज 4 का स्क्वायर। तो ये आ जाएगा हमारे पास 14 मल्टीप्लाइड बाय 15, That is 210 plus 16, that is pi multiplied by 226। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे पाई की वैल्यू पुट करके तो ये वैल्यू आ जाएगी that is 226 multiplied by 22 whole divided by 7, क्योंकि 22 अपॉन 7 था, तो ये वैल्यू आएगी लाइक 710 2 अपॉन 7 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो उस कैप का जो एरिया होगा पूरा, जितना मटेरियल रिक्वायर्ड होगा वो एरिया हमारा यहाँ पर ये वाला कैलकुलेट होके आ जाएगा। ये सिर्फ कैलकुलेशन है, आप कैलकुलेशन कर सकते हैं सिंपली, यहाँ पर डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन है। तो जब आप सॉल्व कर लेंगे तो ये आपका एरिया आ जाएगा that is 710 2 upon 7 centimetre square.